दोस्तो आज की इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं एक लौंग पर करने वाला अमल जो लौंग हम गरम मसाले में इस्तेमाल करते हैं वो एक लौंग पर करने वाला अमल उसके साथ साथ हम आपको बताएंगे कि हजरति अली रौदियल्लाह अन्हों ने फरमाया कि जो लोग रात के वक्त अपने घर की सफाई नहीं करते हैं कूडा जमा करके रखते हैं उनके घर में कौन कौन सी परेशानिया आती है तो प्यारे दोस्तों वीडियो शुरू करने से पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए आए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकॉन को जरूर दबा दीजिएगा तो आईए वीडियो की शुरूआत करते हैं दोस्तों सबसे पहले हम आपको बताते हैं कि हजरती अली रदियो अल्लाह अन्हों ने फरमाया कि जो लोग रात होने से पहले अपने घर से कुड़ा कच्रा नहीं निकालते हैं उनके घर में कौन कौन सी परेशानिया आती है उसके बाद हम आपको बताएंगे एक लौंग पर करने वाला अमल एक मरतबा एक अवरत परेशानी के हालत में हजरती अली रदियो अन्हों की खिबत में आई और कहने लगी कि या अली आपके पास हर परेशानी का हल है या अली मुझे कुछ बताईए देखिए मेरे दो बच्चे और मेरा शोहर दिन रात कमाते रहते हैं फिर भी हमारे घर में कोई बरकत नहीं है ना कोई खुशी है ना कोई सुकून है हमारे घर में एक बिमार ठीक हो जाता है तो दूसरा बिमार हो जाता है घर की कोई एक चीज को पूरा करते हैं तो दूसरी चीज कम पड़ जाती है या अली आखिरा ऐसा क्यूं होता है तो हजरती अली रुदिय अलाहो ताला अन्हों ने फरमाया कि तुम्हारा चेहरा ये बयान कर रहा है कि तुम्हारे घर में रिज्क के फरिष्टे नहीं आते तो वो कहने लगी कि या अली हमारे घर में तो सब ठीक ठाक है लेकिन रिज्क के फरिष्टे क्यूं नहीं आते बात जब यहां तक पहुँची तो हजरत अली रुदियो लाहु ताला अन्हों ने फरमाया कि आए अवरत याद रखना रात होने से पहले अपने घर से पूरे घर का कच्छड़ा जमा करके एक जगह पर मत रखना बलके उसको घर की दहलीज से बाहर निकाल देना क्योंकि मैंने अल्ला के रसूल हजरत मुहम्मद से सुना है कि जब रात अपने अख्तिताम को जाती है और दिन करीब आने लगता है तो उस वक्त आसमान से रिज्ग के फरिष्टे जमीन की तरफ आते हैं रिज्ग तक्सीम करते हैं लेकिन जिस घर में नजासत या घर का कच् किसी एक जगा जमा होता है तो उस घर की तरफ तो वो फरिष्टे रुख नहीं करते और उस कच्डे की वजह से उस घर में शयातीन आने लगते हैं और यूं उस घर से बरकत, सुकून, शिफा चली जाती है प्यारे दोस्तों अब हम आपको बताते हैं एक लौंग पर करने दोस्तों हम आपको हुजूर पाकी आसान करने के लिए भी अमल बताते हैं, कभी कभी वजीफे भी बताते हैं, दुआएं भी बताते हैं ताके आप एक अच्छी जन्दगी गुजार सके लेकिन आज हम आपको एक ऐसा अमल बताने वाले हैं एक ऐसा तरीका बताने वाले हैं कि जो आपको एक लौंग पर करना है लौंग के बारे में तो आपने सुना ही होगा और उसको देखा भी होगा आपके अपने किचन में मुझूद होता है जो गरम मसाले में अक्सर हमें देखने को मिलता है तो मेरे दोस्तों, भाईयों, बेहनों कहने का मतलब यह है केस लॉंग पर आप ये अमल कर लें आपके घर में बे बरकती खत्म हो जाएगी आपके घर में बरकत होगी आपके मालों दौलत में बरकत होगी मैं ये नहीं कहता कि ये अमल करने के बाद आपके घर में पैसों की बरसात हो जाएगी या फिर आपका घर पैसों से भर जाएगा आपका थैला भर जाएगा बोरिया भर जाएगी मैं कुछ भी नहीं कहता लेकिन हाँ, अगर आपके घर में परेशानिया है जितनी आपकी आमदनी हैं उतने में आपका गुजारा नहीं होता तो इन्शालला अल्ला तबारक वाताला की करम से आपके हालात बहुत ज्यादा बेहतर हो जाएंगे यह अमल आपको किस तरह से करना है यह नोट कर ले जो भी औरतें जो भी मर्द जो भी मेरे भाई बहन यह अमल करे तो आपने घर में इसके बारे में किसी को कुछ नहीं बताना है चुप चाप खामोश होकर एक लौंग ले ले और उस पर सिर्फ बीस मर्तबा सूरा कौसर यानि इन्ना आतवईना कल कौसर ये सूरा आपको बीस मर्तबा पढ़नी है और फिर उस लौंग को किसी कपड़े में लपेट कर आप उस जगह पर रख दे जहां पर आप अपने पैसे रखते हैं अपना सोना चांदी वगएरा रखते हैं उस जगह पर आप उस लौंग को कोई कपड़े में लपेट कर अपनी तिजोरी में रख दे और फिर देखते कि जैसे जैसे दिन गुजरते जाएंगे आपके हालात अल्लह तबारक वातला के करम से बहतर होते जाएंगे घर में इतनी बरकत होगी कि आप थोड़े पैसे कमाते हैं तब भी आपको गुर्वत का एहसास नहीं होगा आपके हर जरूरत पूरी होगी आपको पता ही नहीं चलेगा कि ये सब कहां से आ रहा है ये बहुत छोटा सा अमल है लेकिन मेरे दोस्तों भाईयों और बहनों एक बात का ध्यान रखे कि ये सब वजीफे वगैरा उस वक्त काम करते हैं जब हम नमाज परते हैं अल्ला तबारक वाताला की अबादत करते हैं लिहाजा नमाज की पाबंदी करें उसके साथ साथ वजीफे किया करें अमल किया करें अल्ला तबारक वाताला आपको कभी मायूस नहीं करेगा कुछ लोग नमाज नहीं परते रोजा नहीं रखते, अल्ला की अबादत नहीं करते, फिर वजीफे करते हैं, फिर वही कहते हैं, कि हमारा वजीफा काम्याब नहीं हो रहा है, हमारा काम नहीं हो रहा है, तो दोस्तों, पहले वो काम करें, जो अल्ला तबारक वाताला ने हम पर फर्ज किया है, इन्शालला आ आपका हर वजिफा काम्याब होगा दोस्तों किया आप भी हमेशा ये सोचते हैं कि आखिर हमारे घर में बरकत क्यों नहीं हो रही है तो हम आपको नभी पाक ﷺ के वो साथ फर्मान बताने वाले हैं जिससे अल्ला तबारक वाताला के बरकत का नुजूल हमारे घरों पर होगा तो चलिए देखते हैं वो कौन कौन सी साथ चीज़े हैं लेकिन वीडियो शुरू करने से पहले आप लोगों से एक छोटी सी गुजारिश है के इस वीडियो को एक लाइक करके हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा ताके इसलामी और मालुमाती वीडियो रोजाना की बुनियाद पर आपको मिलती रहे दोस्तो अगर बात की जाए उन साथ चीजों की जिससे अल्लह तवारक वाताला की रहमत का नुजूल हमारे घरों पर होता है तो नमबर एक पर है कुरान मजीद दोस्तो कुरान मजीद दुनिया की किताबों में से सबसे ज्यादा पढ़ी जाने वाली किताब है और हुजूर पाक अल्लह वाली वासलिम ने फरमाया कि कायामत तक के आने वाले इनसान के लिए हिदायत का जरिया है और तमाम बिमारियों से शिफा की दुआ भी है इसलिए हर इनसान को अपने घर में खुरान मजीद जरूर रखनी चाहिए दोस्तों जमजम के पानी में अल्लह तबारक वाताला ने बहुत सारी शिफा भी रखी है और बहुत सारी बिमारियों का इलाज भी रखा है इसलिए हमें चाहिए कि जमजम का पानी अपने घर में जरूर रखें नमबर तीन कलोन जी नबी करीम ने फरमाया कि मौत के आलावा तमाम बिमारियों का इलाज और तिब्बे नबी के मताबिक रसूल अकरम ने सारी जिन्दगी तमाम बिमारियों के इलाज के लिए कलोन जी का इस्तेमाल किया करते थे नमबर चार खजूर दोस्तो नबी करीम صلی اللہ علیہ وسلم ने फरमाया कि जिस घर में खजूर हो उस घर में रहने वाले कभी भूखे नहीं सोएंगे दोस्तो जरा गोर कीजिए कि नबी करीम صلی اللہ علیہ وسلم ने रोटी का नाम नहीं लिया क्योंकि अल्लह तबारक वाताला ने खजूर में बरकत रखी है इसलिए मक्का और मदिना में खजूर की फरावानी है नमबर पांच जैतून का तेल दोस्तो जैतून के तेल की एहमियत इस बात से लगाई जा सकती है कि अल्लाह तबारक वाताला ने जैतुन के तेल की फजिलत बयान करते हुए एक सूरत भी नाजल फरमाई वत्तीनी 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 वत्तूरी सीनीन और इसके अलावा हुजूर पाक ﷺ ने जैतुन के तेल से रोटी भी खाई है और सर पर भी लगाया करते थे इसलिए घर पर जैतून का तेल रखना चाहिए हमारे प्यारे नभी हजरत मुहम्मद अलिए को शहद बहुत ज्यादा पसंद था और शहद में बहुत सारी बिमारियों का इलाज भी है इसलिए हर मुसल्मान को चाहिए कि अपने घर में शेहद जरूर रखें नमबर साथ सिर्का दोस्तो नभी पाक अल्याओं ने अपनी जिन्दगी में बहुत ज़्यादा सिर्का इस्तेमाल किया और अल्ला तबारक वाताला ने इसमें बहुत ज़्यादा बरकत रखी है इसलिए हमें घर में सिर्का जरूर रखना चाहिए दोस्तो अब हम आपको बताते हैं कि हजरत अली रदियुल्लाह अन्हों ने फरमाया कि ग्यारा औरतें बेवाफा होती है अली ने फरमाया कि बुरी आउरत की ग्यारा निशानिया होती है नमब एक परदा ना करने वाली आउरत दोस्तो हजरत अली ने फरमाया कि जो आउरत अपने आपको ढ़क कर नहीं रखती वो इस दुनिया की सबसे बेकार आउरतों में से है नमबर दो शोहर की नाफरमानी करने वाली आवरत हजरते अली ने फरमाया कि जो आवरत अपने शोहर का कहा नहीं मानती वो इस दुनिया की सबसे बेकार आवरत है नमबर तीन बद्जुबान आवरत हजरते अली ने फरमाया कि जो आवरत बद्जुबान होगी यानि अपनी मूँ से गलत बात करने वाली आउरत भी बेकार आउरत होती है नमबर चार बालों को खुला रखने वाली आउरत जो आउरत अपने बालों को खुला छोड़ती है यानि बालों की नुमाईश करती है वो भी बुरी आउरतों में से एक आउरत है नमबर पांच सबसे ज्यादा अकलमन समझने वाली आउरत दोस्तो हजरत अली ने फरमाया कि ऐसी आउरत अपने खांदान में अपने आपको सबसे अफजल समझती है वो बुरी आउरत है नमबर छे, ज्यादा बोलने वाली अवरत, हजरत अली ने फरमाया कि ऐसी अवरत जो दूसरों को बोलने का मौका नहीं देती, ऐसी अवरत भी बुरी अवरत होती है नमबर साथ ज्यादा सोने वाली औरत हजरते अली ने फरमाया कि ऐसी औरत भी बेकार औरत होती है जिसको सोने की ज्यादा फिक्र हो यानि जिसको नीन बहुत ज्यादा पसंद हो नमबर आठ चीख चीख कर बोलने वाली औरत हजरति अली ने फरमाया कि जो अवरत जोर जोर से बात करती है वो अवरत भी बेकार अवरत होती है नमबर नौ बारिक लिबास पहनने वाली अवरत दोस्तों हजरति अलि रोधिय crawl अल्लाह अन्हों ने फरमाया कि जो आउरत बारिक यानि दिखावे वाले कपड़े पहनते हैं वो आउरत भी बेकार आउरत होती है नमबर दस पीट पीछे बुराई करने वाली आउरत दोस्तों हजरति अलि ने फरमाया कि ऐसी आउरत भी बेकार होती है जो लोगों के पीट पीछे अपने खांदान की बुराई करती है नमबर ग्यारा ज्यादा घुमने फिरने वाली आउरत दोस्तो हजरत अली ने फरमाया कि जो आउरत फुजूल घुमने फिरने को ज्यादा पसंद करती है यानि बाजार के चक्कर लगाने की शौकीन होती है तो अवड़त भी बेकार अवड़त होती है अज हम जानेंगे साथ चीज़ों से घर में गरीबी आती है यानि साथ चीजों से हमारे घर में बे बरकती आती है गरी भी आती है और इन कामों के करने से हमारे घरों में खैरों बरकत नहीं होती और प्यारे दोस्तों उसके साथ साथ हम आपको यह भी बताएंगे कि साथ चीजों से घर में बरकत आती है खुशहाली आती है इन साथ कामों को अगर कोई करता है अपने घर में तो उस घर में खेरो बरकत होती है तो वो कौन कौन सी साथ चीजें हैं आज की इस वीडियो में हम आपको बताएंगे लेकिन वीडियो शुरू करने से पहले आप से एक गुजारिश है कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लिजिएगा तो दोस्तो साथ चीजों को करने से घर में गरीबी आती है तो नमबर एक पर है जल्दी जल्दी नमाज पढ़ने से गरीबी आती है घर में खैर और बरकत खत्म हो जाती है फक्र फाका और तंगदस्ती आती है बहुत सारे लोगों की आदत होती है कि वो मस्जिद में जाते हैं और जल्दी जल्दी नमाज पर कर बाहर आ जाते हैं प्यारे दोस्तों ऐसा करने से जिन्दगी से बरकत खत्म हो जाती है और घर में खेरो बरकत नहीं होती गरी भी आ जाती है नमबर दो खड़े होकर पेशाब करने से गरी भी आती है घर में खेरो बरकत नहीं होती इसलिए दोस्तों हमेशा खड़े होकर पेशाब करने से बचने की कोशिश करें और सुननत तरीके से ही अपनी जिन्दगी गुजारने की कोशिश करें नमबर तीन दोस्तों पेशाब करने की जगह पर वजू करने से गरी भी आती है फकीरी आती है और इस वजह से घर में खैर और बरकत नहीं होती और घर का सुकून चला जाता है चाहे आप कुरान पढ़ने के लिए वजू करते हैं या आप नमाज पढ़ने के लिए वजू करते हैं तो जिस जगह पर आप पेशाब करते हैं व और कभी भी खुश हाली नहीं आएगी नमबर चार प्यारे दोस्तों खड़े होकर पानी पीने से घर में गरीबी आती है घर में खैरो बरकत नहीं होती तो दोस्तों बैठ कर हमेशा पानी पीना चाहिए और बैठ कर पानी पीना सुननत तरीका है और हमेशा बैठ कर ही पानी पीने की कोशिश करे और खड़े होकर कभी भी पानी ना पिए क्यूंकि दोस्तो पानी बैठ कर ही पीना चाहिए और बैठ कर पानी पीने के बहुत सारे फायदे है साइन्स तो आज इसकी तहकीक में लगी हुई है और बता रही है कि बैट कर पानी पीना चाहिए उसके बहुत सारे फाइदे होते हैं लेकिन दोस्तों पुर्बान जाईए हमारे दीने इसलाम पर कि हमें प्यारे नभी हजरत मुहम्मद सल्ले लाह वाली वसलम ने चाओदा सो साल पहले ही बता दिया कि बैट कर पानी पीना नमबर पांच मूँ से फूप कर चिराग बुझाने से घर में गरीबी आती है फकरो फाका आता है और घर में खैरो बरकत नहीं होती तो हमेशा एक चीज को याद रखे कि कभी भी चिराग को अपनी मूँ की हवा से यानि फूप कर कभी भी ना बुझाए नमबर छे दोस्तो दाट से नाखुन काटने से घर में गरीबी आती है उस घर में कभी खैरो बरकत नहीं होती क्यूंकि बहुत से लोगों की और खास कर बच्चों की यह आदत होती है कि वो दाटों से नाखुन को काटते हैं तो ऐसा करने से हमेशा बचना चाहिए अगर य ऐसी गलती करने वाला भी बीमार हो जाएगा और ऐसा करने से खैरो बरकत भी नहीं होगी और घर का सुकून चला जाएगा नमबर साथ आस्तीन से मूँ साफ करने से घर में गरीबी आती है घर से खैरो बरकत खत्म हो जाती है बहुत सारे लोगों की आदत होती है कि दामन या आस्तीन से मूँ साफ करते हैं इसलिए दामन या आस्तीन से कभी भी मूँ साफ ना करे और हमेशा इस से बचने की करता रहे दोस्तों अब हम बात करते हैं उन चीजों के बारे में जिन साथ चीजों को करने से घर में आमेरी आती है खुशहाली आती है खेर बरकत होती है तो नमबर एक पर है कुरान की तिलावत करने से घर में खेरो बरकत होती है आमीरी आती है मालदारी होती है और खुशाली आती है और मेरे दोस्तों आप खुद ऐसे घरों को तलाश कीजिए और खुद जाकर देखिए कि घर में रोजाना कुरान की तिलावत होती है उस घर में कितनी खेरो बरकत होती है वहां क्या सुकून होता है अगर आप भी मालदार बनना चाहते हैं आप भी अपने घर में खैर और बरकत चाहते हैं तो आपको भी रोजाना कुरान पाक की तिलावत करनी चाहिए नमबर दो पांच वक्त की नमाज पढ़ने से दोस्तो पांच वक्त की नमाज पढ़ने से खुश हाली आती है घर में खैर और बरकत होती है और उस इनसान की जिन्दगी में खुशिया ही खुशिया होती है और जो नमाज पढ़ते हैं पांच वक्त की वो मालदार भी होते हैं क्योंकि पांच वक्त की नमाज पढ़ने से इनसान के घर में खैरो बरकत आती है, अमीरी आती है, मालदारी आती है, अगर आप भी अमीर बनना चाहते हैं, आप भी खाहिश रखते हैं, कि आप भी मालदार लोगों में शामिल हो जाए, तो आप सबसे पहले नमाजी लोगों म खुराने शरीफ में फर्माता है कि अगर तुम शुक्र गुजारी करोगे तो बे शक हम तुम को ज्यादा देंगे तो दोस्तों अगर आपके पास अल्ला तबारक वाताला की दी हुई दौलत है, बहुत सारी नियामत है या बहुत थोड़ी है, तो फिर भी अल्ला तबारक वाताला का हमेशा शुक्र अदा करता रहे, भले आपके पास कुछ भी ना हो, फिर भी आप अल्ला का शुक्र अदा क क्योंकि कोई ऐसा इनसान नहीं जिसके पास कुछ भी ना हो क्योंकि उसे इमान मिला है और सबसे खुश किसमत इनसान है जिसे प्यारे नबी हजरत मुहम्मद अम्मत में जगा मिली है तो हर चीज़ को लेकर अल्ला तबारक वाताला का शुक्र अदा करने लगोगे तो अल्ला ताला आपको इतना अमीर बना देगा इतनी दुलत से नमाजेगा कि आपकी जिन्दगी में खेर और बरकत आती जाएगी नमबर चार गरीबों और मजबूरों की मदद करने से दोस्तों अगर आप चाहते हैं कि अल्ला तबारक वाताला आप पर करम करें आपकी मदद करें तो आप हस्ब तविक जो भी आपके पास है उसमें से एक गरीबों और मजबूरों की मदद जरूर करना गरीब और मजबूरों की मदद करने से अल्ला तबारक वाताला दोलत में इजाफा करता है और उसमें खेर और बरकत अता करता है और गरीबों और मजदूरों की मदद करने से इनसान अमीर हो जाता है और खुशहाली उसकी जिन्दगी में आ जाती है खैर और बरकत उसकी जिन्दगी में आ जाती है चाहे आप किसी तरह उनकी मदद करे लेकिन उनकी मदद जरूर करे नमबर पांच गुनाहों से माफी मांगने पर दोस्तो जो शक्स अपने गुनाहों की माफी अल्ला तबारक वाताला से मांगता है तो बेशक अल्ला तबारक वाताला बड़ा रहीम वा करीम है उसे माफ कर देता है और उसके गुनाहों को माफ करके उसे नामाजता भी है उसको दौलत भी देता है उसको इज़त भी देता है तो हमेशा अपने गुनाहों की माफी अल्ला तबारक वाताला से मांगनी चाहिए अगर गुनाह से तौबा मांगने के बाद अगर आप भी दौलत पाना चाहते हैं खेर और बरकत पाना चाहते हैं सब कुछ अता करेगा अब सिर्फ उर्ते बैठते अस्तागभार करते रहिए नमबर छे माबाप और रिष्टेदारों के साथ अच्छा बरताव करने से खुशहाली आती है अमीरी आती है मालदारी आती है क्योंके माबाप के खिद्मत अगर आप करोगे उनके साथ अच्छा सुलूग करोगे तो माबाप आप के लिए हमेशा वैसे दूआ करते हैं चाहे आप उनके लिए अच्छा सोचे या ना सोचे माबाप तो माबाप होते हैं वो अपनी आउलाद की हमेशा भलाई सोचते हैं और आउलाद के लिए दुआ करते रहते हैं और माबाप की दुआ अल्ला तबारक वताला कभी रद नहीं करते नमबर साथ सुभा के वक्त सुरा यासीन और शाम के वक्त सुरा वाकिया पढ़ने से अमेरी आती है खुशाली आती है आप सुभा के वक्त सुरा यासीन की तिलावत कीजिए शाम के वक्त मगरिब के बाद सुरा वाकिया की तिलावत करे तो अल्ला तबारक वताला आपके रिज्क में बारिश की तरह बरकत अता करेगा दोस्तो ये कुल चवदा चीजे हुई साथ चीजों को करने से घर में गरीबी आती है और साथ चीजों को करने से घर में अमीरी आती है खुशाली आती है दोस्तो आज की वीडियो में बस इतना ही अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राब जरूर कर लिजिएगा Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh